हेलो बच्चों, मैं हूं शुभम गुप्ता या शुभम संभव और आज हम साथ मिलकर समझने जा रहे हैं class 10th Hindi course A का एक काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर संस्कृति। बच्चों, ये जो पार्ट है संस्कृति का, जो class 10th Hindi course A का पार्ट है, ये पार्ट जो है ये दरअसल एक निबंध है। लेकिन काफ़ी लोग, क्योंकि मैंने इस चैप्टर को खुद पढ़ा भी है और बच्चों को पढ़ाया भी है और सच कहूँ तो औरों को पढ़ाते हुए देखा भी है, पर इस चैप्टर को पढ़ाने से पहले एक बात जो मैं आपको पूरे विश्वास के साथ कह सकता हूँ, जीवन के अनुभव के साथ कह सकता हूँ कि ये चैप्टर सिर्फ मार्क्स दिलाने के लिए छोटा सा निबंध नहीं, इसके अंदर बहुत स्ट्रॉन्ग कोर वैल्यू और बहुत अच्छा मैसेज है जो कई लोग समझा नहीं पाते। सच तो यह है कि शायद मैं भी समझा नहीं पाऊँ। ये चैप्टर जो है इसे समझाया नहीं जा सकता। हम सिर्फ ऐसी परिस्थितियां उत्पन्न कर सकते हैं, ऐसी चीज़ें कह सकते हैं जिससे आप इसे खुद ना खुद समझ जाए। अगर कोई साइंटिफिक लॉजिक है, यानी कि अगर कोई वैज्ञानिक संदर्भ में आप, मैं आपसे बात करूं तो मैं आपको अगर चीज़ें बताऊं, कारण बताऊं कि इसका ये कारण है, इसकी वजह से ये होता है, तो आप चीज़ों को समझ सकते हैं कि हाँ, अगर इसकी वजह से ये होता है तो इसकी वजह से भी ये हो सकता है। लेकिन ये जो पार्ट है संस्कृति का, ये तो संस्कृति और सभ्यता के बारे में है। इसे समझा जा सकता है, समझाया नहीं जा सकता। होता क्या है कई बार कि जब समाज में लोग समझते नहीं हैं, इंडियन लोग ही इंडियन कल्चर की डिसरिस्पेक्ट करते हैं, है ना, या उसे समझ ही नहीं पाते, तो इसमें बाद में CBSE तो आराम से निकल जाती है कि हमारी गलती नहीं है, हमने ऐसे चैप्टर्स सिलेबस में, करिकुलम में डाले थे जिनसे बच्चों का ग्रोथ और डेवलपमेंट हो। सर फिर भी बच्चे क्यों नहीं समझ पाए? फिर वो शिक्षकों के ऊपर आ जाता है कि उन्होंने सिर्फ आपको कहानी और पाठ पढ़ाया, अर्थ और मर्म नहीं समझाया। मैं आपको यहाँ पे भाषण देने नहीं आया, सिर्फ ये बताने आया हूँ जो सच है। ये वो सभ्यता है, ये वो संस्कृति है जहाँ पे यही कहा गया है कि सत्य सूर्य की तरह होता है। आप अपनी आंखें बंद रखें या खुली रखें, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। आप ही की बात हो रही है, हेलो, आप अपनी आंख बंद रखो या खुली रखो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, सूर्य का प्रकाश अवश्य दिखाई देता है। तो अभी मैंने यहाँ पे जब मैं सत्य और सूर्य की बात कर रहा था तो मैंने दो वर्ड्स का उच्चारण किया, दो वर्ड्स मैंने कहे, एक संस्कृति, एक सभ्यता। चलिए अब चैप्टर की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले आपको बस इतना पता होना चाहिए कि इसके लेखक जो है, ये दरअसल यहाँ पे सिर्फ भदंत जी लिखा है, माफ़ कीजिए, शायद बाकी चीज़ें वाइट फॉन्ट से लिख दी गलती से मैंने। भदंत आनंद कौशल्यायन जी, कौशल्यायन, कौशल्यायन जी या भदंत आनंद आप कह सकते हैं। भदंत जी ये काफ़ी कमाल के लेखक थे, ठीक है। इनकी कोई खास प्रसिद्धि नहीं है जैसे कि ऋतुराज जी की है या फिर प्रेमचंद जी की है या महादेवी वर्मा जी की है, पर इन्होंने, क्योंकि इन्होंने कहानियाँ या उपन्यास ज़्यादा नहीं, इन्होंने निबंध ही लिखे, पर इनके निबंध बहुत पावरफुल होते थे।
इनके बारे में आपको इतना नाम आ, मतलब जानने की ज़रूरत नहीं, खाली इनका नाम याद रखिएगा। चलिए अब फटाफट पाठ को शुरू। ये कुछ शब्दार्थ हैं, इन्हें हम लास्ट में देखते हैं, ठीक है। कहानी का संदेश देखिए, जैसा मैंने आपको बताया, संदेश यानी कि ये कहानी नहीं है दरअसल, ये निबंध है एक, ठीक है। तो इस निबंध में संदेश क्या है? ये निबंध ये बात समझाना चाहता है कि संस्कृति और सभ्यता में फ़र्क क्या है। अगर थोड़ा इंग्लिश में कहें कि what is the difference between culture and civilization. संस्कृति यानी कि क्या, कल्चर या सिविलाइजेशन, सोच के बताओ। संस्कृति यानी कि कल्चर, सभ्यता यानी कि सिविलाइजेशन। जैसे हम कहते हैं ना सिंधु घाटी सभ्यता यानी कि इंडस वैली सिविलाइजेशन, इंडस नदी को हिंदी में सिंधु नदी कहते हैं, पंजाब, सिंध, गुजरात, मराठा, है ना। एनीवेज, पॉइंट यहाँ पर यह है बच्चों कि इस चैप्टर में संस्कृति और सभ्यता क्या होता है इस चीज़ को समझाया गया है। लेखक जो है वो ये मानते हैं कि सभ्यता संस्कृति का परिणाम है, यानी कि संस्कृति की वजह से ही सभ्यता बनती है। अब इस चीज़ को फिर से समझो कि कल्चर की वजह से सिविलाइजेशन बनता है। थोड़ा सा अजीब लग रहा है, थोड़ी थोड़ी चीज़ें समझ में आ रही है, पर आगे बहुत अच्छे अच्छे एग्जाम्पल्स दिए हैं और मैं एब्सोल्युटली क्रिस्टल क्लियर कर दूंगा आपके लिए, तो आप टेंशन बिल्कुल भी मत लो, माफ़ करना, मैं कोशिश करूंगा कि आपके लिए क्रिस्टल क्लियर हो जाए और ईश्वर की कृपा से सब अच्छा हो जाएगा। तो सभ्यता और संस्कृति जो है, ठीक है, संस्कृति की वजह से सभ्यता बनती है। अगर संस्कृति नहीं है तो सभ्यता नहीं हो सकती। अगर कल्चर नहीं है, कल्चरल वैल्यूज नहीं है, तो कोई सिविलाइजेशन एग्जिस्ट ही नहीं कर सकती, ठीक है। साथ ही साथ पहली लाइन में लेखक ये भी कहते हैं, लेखक कौन है, भदंत जी, कि मानव संस्कृति अविभाज्य है, यानी कि जिसका विभाजन नहीं किया जा सकता, जिसको बांटा नहीं जा सकता। फिलहाल इस पॉइंट को साइड में रखते हैं और एक पॉइंट जो आपको अभी तक समझ में आना चाहिए कि संस्कृति ही सभ्यता को जन्म देती है। अगर संस्कृति नहीं है तो सभ्यता नहीं हो सकती। अब यहाँ पे लाजमी सा, बिना चीज़ों को ज़्यादा घुमाए और निचोड़े इधर उधर किए, लाजमी सा सवाल उठता है कि सर ठीक है, हमें आपने ये तो बता दिया कि संस्कृति की वजह से ही सभ्यता है, अगर संस्कृति नहीं है, कोई कल्चर नहीं है, तो कोई सिविलाइजेशन भी नहीं हो सकता, यानी कि अगर कोई संस्कृति नहीं है तो कोई सभ्यता भी नहीं हो सकती। लेकिन सर आप ये तो बताओ कि संस्कृति क्या है और सभ्यता क्या है, इसी के बारे में ये पूरा निबंध है। टू द पॉइंट मैं आपको बताता हूँ। संस्कृति जो है, कोई भी ऐसी चीज़, कोई भी ऐसी सोच या कोई भी ऐसा कार्य जो समाज के कल्याण और परोपकार के लिए किया गया हो, वो संस्कृति बन जाती है। एग्जाम्पल से समझते हैं, छोटी-छोटी कहानियों से समझते हैं। जैसे पुराने ज़माने में गुरु अपने शिष्यों को बताते थे ना, एक कहानी के अंदर कई कहानियाँ होती थी और हर कहानी जो है मेन कहानी से कनेक्टेड होती थी। तो अब चलिए एक छोटी सी कहानी समझते हैं।
कहानी इन द सेंस एक केस स्टडी की तरह देखते हैं। वो शख्स जिसने सबसे पहले आग का आविष्कार किया होगा, है ना। अब सोच करके देखिए कि वो कितना बड़ा आविष्कर्ता होगा, कितना बड़ा इन्वेंटर होगा कि आग का आविष्कार, ऐसा आविष्कार, उसने एक ऐसी चीज़ का आविष्कार किया जो आज तक लोगों के बहुत काम आती है। चूल्हा जलाने से लेकर के हथियारों को बनाने में और कई जगह पर भी वो काम आती है। तो ये अपने आप में बहुत बड़ी बात होगी कि आग का आविष्कार भले ही वो एक्सीडेंटली हो गया हो, जाने अनजाने में हो गया हो, गलती से हो गया हो, लेकिन आग का आविष्कार जिसने भी किया हो या जिससे भी हुआ हो वो बहुत कमाल की बात है। और गलती से भी हुई होगा, हुआ होगा कुछ, तो उसने उस चीज़ को ऑब्जर्व किया कि अरे ये क्या जला। हो सकता है कि फॉर एग्जाम्पल वो नॉर्मली पत्थरों के साथ खेल रहा हो और खेलते खेलते उसने दो पत्थरों को ज़ोर से रगड़, रगड़ा हो और एक चिंगारी सी निकली हो, और उसने उसने फिर इस चीज़ को समझा हो कि यार ये क्या हो सकता है, और उसने फिर वो दोबारा किया, दोबारा किया, ऐसे कर करके आग का आविष्कार कर लिया। ये एक केस हो सकता है। उसने चाहे किसी भी तरीके से आग का आविष्कार किया, पर आग का आविष्कार एक महान आविष्कार है, है ना। अब दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, सुई धागे का एग्जाम्पल। वो शख्स जिसने सबसे पहले सुई धागे का आविष्कार किया, आप सोच के देखिए ना प्लीज़ एक बार। आज हम मिसाइल्स की बात करते हैं, आज हम रॉकेट्स की बात करते हैं, आज हम कंप्यूटर्स गैजेट्स की बात करते हैं, लेकिन सुई धागे जैसा बेसिक सा आविष्कार, मतलब क्या सोच आई होगी। आग का तो चलो हम समझ सकते हैं कि गलती से दो पत्थर टकरा गए होंगे तो चिंगारी निकली होगी, तो उसको चिंगारी कर करके कर करके आग उसने जलाना सीख लिया होगा पुराने आदि मानव आदि मानवों ने। या हो सकता है जंगलों में कभी ज़ोर से बिजली गिरी होगी, बिजली गिरने की वजह गिरने की वजह से भी कई बार पेड़ पौधों में आग लग जाती है, तो उस तरीके से आग से वो अवगत हो गए होंगे। लेकिन सुई धागे का आविष्कार कोई कैसे कर सकता है कि एक बहुत पतला नोकीला लोहे का टुकड़ा लो, उसके एक सिरे में धागा डालो और फिर उससे आप चीज़ों को जोड़ सकते हो धागे से। सोच करके देखो ना, ये कितनी कमाल की सोच है। तो जिसने सुई धागे का आविष्कार किया वो भी अपने आप में बहुत बड़ा आविष्कर्ता होगा। तो अब इन दोनों एग्जाम्पल से समझो, आग का आविष्कार, जो आग का आविष्कार हुआ उससे समाज का कल्याण हुआ ना। आग के आविष्कार की वजह से लोग खाना बना पाए, लोग सर्दी में आग जला करके अपने आप को बचा पाए। अगर वो गुफा वगैरह में रह रहे हैं तो गुफा के मुआयने पर या गुफा के बाहर आग जला पाए कि जब वो सो रहे हैं रात में तो कोई जंगली जानवर आके उनको खा ना जाए, तो वो आग से अपना पेट भर पाए, आग से अपने आप को सर्दी से बचा पाए, आग से अपना रक्षण कर पाए। तो आग से सिर्फ एक शख्स का नहीं, पूरे समाज का कल्याण हुआ। उसी तरीके से सुई धागे से लोगों ने अपने कपड़ों को जोड़ना सीख लिया, है ना। लोगों ने कपड़े क्या सुई धागे के कॉन्सेप्ट को यूज़ करके सबसे पहली बुक्स भी इस तरीके से बनाई जाने लगी, है ना। बाइंडिंग वाला मैकेनिज्म जिसमें आता था कि पन्नों को जोड़ करके, धागे से जोड़ करके उन्होंने, आजकल तो ग्लू से जोड़े जाते हैं पर पुराने ज़माने में धागे से जोड़ करके पन्नों की कॉपी किताबें बनाई जाती थी, है ना। तो अब संस्कृति क्या है सर? आविष्कार करने की शक्ति को हम संस्कृति कहते हैं। आग का आविष्कार संस्कृति है, सुई धागे का आविष्कार संस्कृति है। संस्कृति किसको कहते हैं? कोई भी ऐसा आविष्कार या कोई भी ऐसा काम जो आप करें जिससे समाज का कल्याण हो, उसे हम संस्कृति कहते हैं। और लेखक आगे जाके एक लाइन में ये भी ये बात कहते हैं कि जिस देश की जितनी अच्छी संस्कृति होगी वहाँ की सभ्यता भी उतनी अच्छी होगी। कि फॉर एग्जाम्पल आपको पता होगा, है ना, कि एक ऐसा समय था जब इंडिया नंबर वन जीडीपी था, जब इंडिया में यानी कि हमारे इस भारत देश में हिंदुस्तान, हिंद महासागर और हिमालय के बीच की भूमि, हिंद महासागर यानी कि इंडियन ओशन, तो जो हिंदुस्तान है यहाँ पर क्या था, यहाँ पर सोना बहुत पाया जाता था। हिंदुस्तान वो पहला देश था जहाँ पे हीरे पाए गए थे। लेकिन सिर्फ ये तो चलो फिजिकल रिसोर्सेज के बेसिस पे मैंने कह दिया, लेकिन ये योगा की, योग, कर्म, धर्म की भूमि है, जन्मभूमि है। इस भूमि पर गौतम बुद्ध, महामहिम भीष्म, अंगराज कर्ण, श्री राम जैसे लोग जो है चल करके जा चुके हैं। ये वो भूमि है जो आज भी सर्वधर्म सद्भाव में विश्वास रखती है कि सभी धर्मों के साथ हमारी सद्भावना है, यानी कि हम सभी धर्मों का सम्मान करते हैं। तो ये जो भारत की सभ्यता है ये इतनी ताकतवर क्यों है, इतनी अच्छी क्यों है? Why Indian civilization is one of the best civilizations in the entire world? Because of the Indian culture. क्योंकि भारत की संस्कृति इतनी महान है, भारत में इतने सारे अच्छे आविष्कार हुए हैं, अच्छे काम हुए हैं, इसलिए भारत की संस्कृति जो है इतनी अच्छी है। इसलिए लेखक कहते हैं कि अगर संस्कृति अच्छी है तो सभ्यता अच्छी होगी ही। संस्कृति के बिना सभ्यता हो ही नहीं सकती। अगर संस्कृति बेकार है तो सभ्यता बेकार होगी, अगर कोई संस्कृति नहीं है तो सभ्यता भी नहीं है। तो संस्कृति हैज़ टू बी फर्स्ट, संस्कृति होनी चाहिए और उसके बाद ही उससे सभ्यता निकलती है। संस्कृति से ही सभ्यता निकलती है। अब यहाँ पे समझने वाली एक और चीज़ ये है कि संस्कृति जो है, ज़रूरी नहीं है कि संस्कृति तभी बनती है जब आप किसी चीज़ को खोजें या किसी चीज़ का आविष्कार करें, यानी कि किसी चीज़ को डिस्कवर करें या इन्वेंट करें, ज़रूरी नहीं है। अगर आप मान लीजिए कि श्री राधा कर्ण की तरह या किसी इंसान की तरह हमेशा आप जीवन भर दान देते हैं, तो इससे भी आप मानव समाज के लिए एक अच्छी मिसाल पेश कर रहे हैं और समाज के कल्याण के लिए कुछ कर रहे हैं, समाज की लोगों की भलाई के लिए कुछ कर रहे हैं ना। आप सिर्फ एक पौधा लगाइए बच्चों, यही तो मैं चाहता हूँ एक शिक्षक होने के नाते। ये नहीं कि आप पौधा लगाइए, आप दान दीजिए, उससे मेरे को क्या फ़र्क पड़ता है। इस बात से फ़र्क पड़ता है कि, कि आप ये चीज़ें समझें, तभी जो लोग सच में दान दे रहे हैं और सच में पौधे लगा रहे हैं, आप उनकी इज्जत करना सीखेंगे। देखो, अगर थोड़ी देर के लिए चैप्टर से बाहर आ जाओ, देखो लाइफ में ना मतलब खुद सब कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। अगर खुद कभी कुछ अच्छा काम नहीं भी कर पाए ना, फिर भी जो एटलीस्ट अच्छा काम कर रहे हैं उनकी रिस्पेक्ट भी करोगे ना, बहुत हो जाता है। पर वो बेकार केस सिनेरियो जहाँ पे ना तो खुद अच्छा काम किया और जो दूसरे अच्छा काम कर रहे हैं उनके भी काम में रोड़ा लगाना, उन्हें भी बुरा बुरा भला कहना, ढोंगी कहना, है ना। जो ढोंग करते हैं उनकी बात अलग है, पर जो सच में काम कर रहे हैं एटलीस्ट उनकी रिस्पेक्ट जो है वो ज़रूर करना चाहिए। तो अगर खुद कभी कुछ लाइफ में अच्छा नहीं भी कर पाए, दान नहीं भी दे पाए, और तुम ज़रूर कर पाओगे, मेरा आशीर्वाद है, टेंशन मत लो। लेकिन अगर मानो कि फॉर एग्जाम्पल किसी दिन तुम दान नहीं भी दे पाए, पर अगर किसी दानी को देखते हो तो उसका भी सम्मान करोगे, तो ये भी बहुत बड़ी बात है। <laughs> समझ पा रहे हो? तो अब इसमें भी दो चीज़ें होती हैं। अब देखो, एक वो जो संस्कृति है, संस्कृति क्या है? कोई भी ऐसी चीज़, कोई चीज़ खोजना, किसी चीज़ का आविष्कार करना या कुछ भी ऐसा करना, कोई पौधा लगाना या गौतम बुद्ध की तरह लोगों को सत्य और धर्म से अवगत कराना जिससे समाज का कल्याण हो, उसे संस्कृति कहते हैं। अब ये जो करने वाला है, यानी कि आविष्कार, खोजने वाला या फिर ये काम करने वाला, इसको हम संस्कृत कहते हैं। संस्कृत जो है वो आपको लगता होगा भाषा है, लैंग्वेज है, ज़रूरी नहीं है। संस्कृत एक लैंग्वेज तो है, पर साथ ही साथ जो संस्कृति का निर्माण करे, जो संस्कृति को जन्म देता है, वो है संस्कृत। यानी कि फॉर एग्जाम्पल जो है, एक आधुनिक एग्जाम्पल से चीज़ों को समझते हैं। आइजैक न्यूटन जी ने या न्यूटन जी ने जो है गुरुत्वाकर्षण की खोज की, उन्होंने ग्रेविटेशनल फोर्स का खोज किया। अब होता यह है बच्चों की आपको पता है कि गुरुत्वाकर्षण का खोज न्यूटन ने किया, तो भारतीय भौतिक विज्ञान में, भौतिक विज्ञान यानी कि फिजिक्स जो है, इतना आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है। तो अब आज के जितने भी फिजिक्स के स्टूडेंट हैं उन्हें ये ग्रेविटेशन का कॉन्सेप्ट पहले से पता है। इनफैक्ट वो कई ऐसी चीज़ें भी जानते हैं जो शायद न्यूटन नहीं जानते होंगे, लेकिन फिर भी ये जो आज के फिजिक्स के स्टूडेंट्स हैं, मैं और आप जो हैं, क्या हम न्यूटन से बड़े संस्कृत है? नहीं सर। ये संस्कृत क्या कौन होता है फिर से बताता हूँ, जो कोई भी कोई भी ऐसा काम करे या किसी भी चीज़ की ऐसी खोज करे या आविष्कार करे जिससे समाज का कल्याण हो। मैंने और आपने या उन बा, बाकी फिजिक्स के स्टूडेंट्स ने अब तक कोई ऐसा कॉन्सेप्ट नहीं खोजा, या सिर्फ कॉन्सेप्ट खोजने की बात नहीं, कोई भी ऐसा काम नहीं किया जिससे कि समाज का कल्याण हो, जिससे कि आने वाली पीढ़ियों का कुछ भला हो, फिर चाहे वो छोटे से छोटा हो, बड़े से बड़ा हो। तो इसीलिए भले ही आज की जो पीढ़ी है वो ज़्यादा सभ्य है, वो न्यूटन से ज़्यादा जानती है फिजिक्स के बारे में, पर न्यूटन से ज़्यादा संस्कृत नहीं है।
अब ये जो संस्कृत मनुष्य है ये भी तीन तरीके के होते हैं लेखक के अनुसार, ठीक है। एक तो उस तरीके के लोग जो खुद मतलब वो कहते हैं ना आवश्यकता ही आविष्कार की जननी है, कि फॉर एग्जाम्पल हमने थोड़ी देर पहले आग के बारे में डिस्कस किया था, ठीक है। आग का आविष्कार जो है वो हुआ। अब आग का आविष्कार हो सकता है कि उसकी ज़रूरत पड़ी हो कि पुराने ज़माने के आदिवासी जो लोग थे उनको लगा हो कि यार भोजन पकाने के लिए उस समय तो लोग या तो फूल पत्ते खाते थे या मांस वगैरह खाते थे, तो इसको पकाने के लिए कुछ तो चाहिए, तो उन्होंने भूख की वजह से आग का आविष्कार किया हो, या अपने आप को जंगली जानवरों से बचाने के लिए आग का आविष्कार किया हो, या हो सकता है कि उन्होंने आग का आविष्कार इसलिए किया हो कि हमें जो है वो सर्दी से बचना है, ठंड बहुत पड़ती है, तो आग जला के रखेंगे तो गर्मी पैदा होगी। तो आग का आविष्कार किसी ज़रूरत की वजह से किया हो। सुई धागे का आविष्कार भी हो सकता है किसी ज़रूरत की वजह से किया हो कि फॉर एग्जाम्पल उनके कपड़े जो हैं, यानी कि जो जो भी पत्तों से वो पत्तों से या जिस भी तरीके से आपने अपने आप को ढकते थे, जिस भी कपड़े से, उसे सीलने के लिए, या कभी कपड़ों को बड़ा या छोटा करने के लिए, या फिर हो सकता है कि मैंने आपको बताया कि बुक्स में भी पहले बाइंडिंग आती थी, आजकल भी कुछ कुछ बुक्स में आती है, <coughs> कॉपी किताब बनाने के लिए, लिखने के लिए। तो आविष्कार के लिए या तो एक आवश्यकता हो, ये एक तरह कैटेगरी के लोग होते हैं कि जिन्होंने जो संस्कृत है, जिन्होंने संस्कृति के लिए कोई काम किया, क्योंकि एक ऐसी कंडीशन आई कि ऐसी ज़रूरत हो गई कि उनको वो काम करना पड़ा, यानी कि किसी आवश्यकता की वजह से उन्होंने आविष्कार किया। दूसरे कैटेगरी के लोग जो हैं उनको ज्ञानेप्सा कहा गया है पाठ में। ज्ञानेप्सा यानी कि वो लोग जिनके अंदर ज्ञान पाने की इच्छा है। कि फॉर एग्जाम्पल बच्चों, एक ऐसा शख्स है जिसका पेट भरा हुआ है, है ना, उसे भोजन पकाने के लिए आग की ज़रूरत नहीं है, आग का आविष्कार हो चुका है। जिसका तन ढका हुआ है, जिसके पास कपड़े भी हैं, सुई धागे का आविष्कार भी हो चुका है, वो बस आराम से लेटा हुआ है किसी पहाड़ के ऊपर या ज़मीन पे, और फिर वो देखता है, अब पुराने ज़माने की बात है तो अच्छा घरों में लोग कम रहते थे, तो जब वो आसमान में लेटता है तो आकाश को देखता है, आकाश गंगा को देखता है, और वो देखता है कि यार यार ये कौन सी सुनहरी थाली है, ये क्या है, ये चमकते हुए, ये गोल गोल चमकता हुआ क्या है, ये छोटी छोटी चमचमाती ये रोशनी कहाँ से आ रही है, ये चांद सितारे क्या है। उस समय तो कॉन्सेप्ट भी नहीं होगा शायद चांद सितारों का। तो आप समझ पा रहे हैं, अब वो इस चीज़ को समझना चाहता है। एक केस, पहला केस ये है कि जहाँ पे ज़रूरत के हिसाब से लोग आविष्कार करते हैं, ज़रूरत के हिसाब से लोग कुछ ना कुछ काम करते हैं। दूसरा केस ये है कि जिज्ञासा की वजह से करते हैं, ज्ञान की वजह से करते हैं। ऐसे लोगों को ज्ञानेप्सा कहा गया है, है ना, कि इनके अंदर कुछ चीज़ें जानने की इच्छा है, है ना, उत्सुकता होती है, क्यूरियोसिटी होती है, है ना, इसलिए ये सारी चीज़ें जो हैं करते हैं। तीसरी कैटेगरी वो होती है जो जिन लोगों के अंदर से अपने समाज का कल्याण करने की सोच आती है। जैसे गौतम बुद्ध की हम बात करें। फर्स्ट कैटेगरी में वो लोग आते हैं जो ज़रूरत के हिसाब से चीज़ें करते हैं कि भूख लगी तो भूख के लिए कुछ तो करना है, आग का आविष्कार किया, कपड़े कपड़े बनाने हैं, सुई धागे का आविष्कार किया, है ना। सेकंड कैटेगरी में वो लोग जो आसपास चीज़ें देखते हैं और उस हिसाब से वो कुछ ना कुछ करते हैं, उसे जानने के लिए वो उस चीज़ के बारे में पढ़ते हैं और फिर वो उस चीज़ को डिस्कवर कर लेते हैं। तीसरे कैटेगरी में वो लोग आते हैं, जैसे गौतम बुद्ध जी का एग्जाम्पल दिया गया है पाठ में ही, कि जिन्होंने समाज में ना कुछ ऐसा देखा, वही तो खुद राजा थे, इनके पास तो सब कुछ था, किस चीज़ की कमी थी, है ना। तीन दृश्य देखे सिर्फ गौतम बुद्ध ने, है ना, एक रोगी, एक वृद्ध और एक मृत शव को देखकर राजा <laughs> गौतम भिक्षुक बन समान हो बस चल पड़े, खोजते फिरते चले उस ज्ञान को जो गुप्त है, प्रबुद्ध है, शुद्ध है, उनकी कथा जो बुद्ध है, है ना। ये काफ़ी कमाल की एक रचना है उनके ऊपर, आप देख सकते हैं। एनीवेज, तो ये वो लोग हैं जो खुद समाज के लिए कुछ करना चाहते थे, जिनके अंदर से भावना आ गई। अब इसमें भी लेखक और एग्जाम्पल देते हैं कि लेखक जो है वो एग्जाम्पल देते हैं लेनिन का, तो जिन्होंने पूरे रूस को एक तरीके से नई जिंदगी दे दी। कि ऐसा भी लिखा गया है और ये पाठ में भी लिखा गया है, मैं अलग से नहीं बता रहा, कि जब रूस में काफ़ी भुखमरी पड़ी हुई थी तो लेनिन ने अपना खाना भी, अपने ब्रेड के टुकड़े भी खुद नहीं खाए, वो दूसरों को दे दिया कि तुम लोग खा लो, तुम लोग अपना पेट भर लो। फिर वो कार्ल मार्क्स की बात करते हैं, ठीक है, कार्ल मार्क्स जिन्होंने कम्युनिज्म का कॉन्सेप्ट जो है, कम्युनिज्म की सोच या विचारधारा जो है उसका आविष्कार किया। कार्ल मार्क्स जो है उन्होंने ये सोचा कि सभी मजदूरों को सुख में देखना चाहता हूँ मैं, कि सभी मजदूरों को सुख में देखने का सपना रखने वाले कार्ल मार्क्स ने अपना जीवन खुद दुख में बिता दिया, है ना। अरे इनको छोड़ो आप, आप एक माँ को देखो <laughs> जिन्हें हम सब देख सकते हैं। हो सकता है कि हमारी मम्मियाँ हमको उतनी परफेक्ट ना लगती हो, पर अपने समय में हमें बड़ा करने में इन्होंने भी बड़ा संघर्ष किया है। कि जैसे एक माँ जो है, और ये लेखक की शब्द है, मैं कुछ भी अलग से नहीं बता रहा, कि जैसे एक माँ जो है जब बच्चा बहुत बीमार होता है तो वो अपने बारे में अपना सुख और दुख छोड़ करके, अपनी तबीयत की चिंता छोड़ करके सिर्फ बच्चों को देखने लगती है, बच्चे को पुचकारने लगती है, बार बार थप्पी देने लगती है ताकि उसकी तबीयत ठीक हो जाए। रात भर बिना सोए जगे हुए उसको लेकर के घूमती रहती है। तो अब लेखक ये सोचते हैं कि कहाँ से इनके अंदर ये सारी चीज़ें आती हैं, है ना, कि ये लोग दूसरों के मुंह में कौर देकर खुद कैसे भूखे हो जाते हैं। दूसरों के मुंह में कौर देकर, कौर यानी कि निवाजा या बाइट दे करके। अब ज़रूर नहीं है कि यहाँ पे खाने की बात हो रही है क्योंकि कौर का जिक्र किया गया है, ये मतलब एक मुहावरा है कि मतलब दूसरे का भला करके ये लोग खुद कैसे खुश हो जाते हैं। जैसे गौतम बुद्ध जी दूसरों का भला करने लगे हमेशा, लेनिन जी ने किया, कार्ल मार्क्स ने किया, है ना, इन्होंने दूसरों का भला किया हमेशा।
ऐसे लोग ही संस्कृति को बनाते हैं। यानी कि मैं फिर से बताता हूँ, संस्कृति जो है वो कैसे बनती है। संस्कृति तीन कारणों से बनती है। पहला वो कारण कि जब कोई किसी चीज़ की आवश्यकता की वजह से उसका आविष्कार करता है, कि उसकी ज़रूरत के हिसाब से वो किसी चीज़ को इन्वेंट करता है, जैसे आग को इन्वेंट किया, सुई धागे को इन्वेंट किया, तो उससे क्या है, वो जो इन्वेंशन हुआ वो आने आगे आने वाले समय में समाज को भी बहुत हेल्प करता है, तो वो संस्कृति है। क्योंकि हमें पता है कि संस्कृति कोई भी ऐसी चीज़ है, कोई भी ऐसा काम है जिससे समाज का कल्याण हो। अगर आप एक पौधा भी लगा दे तो भी ये संस्कृति हो जाएगी। आप संस्कृत व्यक्ति कहलाएंगे क्योंकि आपके काम से लोगों का भला होगा। ज़रूरी नहीं है कि आने वाली पीढ़ी का भला हो, अगर इस पीढ़ी का भी भला हो जिस पीढ़ी में आप पैदा हुए हैं, तो भी आप एक संस्कृत व्यक्ति कहला सकते हैं। एक ये कारण है। दूसरा कारण है ज्ञानेप्सा, यानी कि जो लोग न्यूटन की तरह किसी चीज़ को देखते हैं, अपने आसपास होने वाली घटना को, और उसको देख करके उनके मन में आता है कि हाँ यार ये क्या है, और फिर वो उसके बारे में अध्ययन करते हैं करते हैं और किसी चीज़ को डिस्कवर कर लेते हैं, है ना, तो वो ज्ञानेप्सा वाली कैटेगरी हो गई। तीसरी कैटेगरी में गौतम बुद्ध जैसे महामानव लोग आते हैं, जो आसपास उनकी अपनी कोई आवश्यकता नहीं है, नीड नहीं है, ना ही उन्होंने आसपास कुछ अजीब सा देखा, उन्होंने खुद एक्सप्लोर किया, यानी कि दूसरों के कल्याण के लिए अपना वर्चस्व जो है वो दे दिया, यानी कि दूसरों की भलाई के लिए अपना जो है वो निवाला दे दिया, दूसरों के भलाई के लिए अपने मुंह का निवाला दे दिया, दूसरों के अधिकारों के लिए जीवन भर पूरा दुख में निकाल दिया, है ना, दूसरों को धर्म और सत्य का मार्ग दिखाने के लिए खुद राजपाट का और परिवार का भी त्याग कर दिया। ऐसे लोग जो हैं संस्कृति को, और ऐसे इन तीन लोगों की वजह से संस्कृति जो है वो बनी हुई है। अब सर सभ्यता क्या है? संस्कृति का ही तो परिणाम सभ्यता है, है ना। हमारे खाने पीने के तरीके, आने जाने के साधन, हम गाड़ी से आते हैं या साइकिल से आते हैं, ये सब जो है ये हमारी सभ्यता है। हमारा व्यवहार कैसा है, है ना, हम लोगों से कैसे बात करते हैं, हाथ मिला कर के लोगों को, लोगों से मिलते हैं, हाथ जोड़ करके लोगों से मिलते हैं, है ना, ये सब तो हमारी सभ्यता है कि विदेशी सभ्यताओं में हाथ मिला करके मिला जाता है, हमारी सभ्यता में हाथ जोड़ करके मिला जाता है। विदेशी सभ्यताओं में अगर आप लोगों की आंखों में आंख डाल करके बात कर रहे हैं तो इसे अच्छा कम्युनिकेशन माना जाता है। हमारी सभ्यता में भी ऐसा है, पर जिन्हें नहीं पता, भारतीय सभ्यता में वो औरतें जो आपकी उम्र से, जो आपसे उम्र में बड़ी हैं या जिनकी शादी हो चुकी है, उनकी आंखों में आंख डाल करके बात करना सही नहीं माना जाता। तो अक्सर लोग नज़रें नीचे कर लेते हैं, बीच में ऊपर देखते हैं, फिर नज़रें नीचे कर लेते हैं। आप में से कई लोग भी ऐसा करते होंगे, तो नहीं करते हैं तो कर सकते हैं, ये एक अच्छी आदत है।
तो ये सब जो है ये हमारी सभ्यता है, सभ्यता संस्कृति से ही बनती है। अब पाठ ख़त्म होने से पहले एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है वो इस पाठ में बताई गई है कि कुछ ऐसी चीज़ें भी हैं जो समाज के लिए, जो मतलब आविष्कार उनका किया तो गया है, जिन चीज़ों को खोजा तो गया है, पर वो समाज में गलत समाज के लिए गलत चीज़ें हैं वो, जैसे कि परमाणु बम का आविष्कार, है ना, या फिर जैसे कि गोलीबारी का आविष्कार, ये समाज को सिर्फ दुख और दर्द ही दे रही है। वो सुरक्षा तो दे रही है पर दुख और दर्द दे रही है, खून बहा रही है, लोगों की हत्याएं हो रही हैं उस चीज़ की वजह से। तो क्या ये चीज़ भी संस्कृति है? तो लेखक कहते हैं नहीं, ऐसा नहीं है। इन सारी चीज़ों को हम असंस्कृति कहते हैं। ये वो सारी चीज़ें हैं जिनकी आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है। ये संस्कृति नहीं है क्योंकि ये समाज का कल्याण नहीं करी। जैसे एक छोटा सा पौधा लगाना बच्चों भी संस्कृति है। आप एक संस्कृत व्यक्ति कहलाओगे अगर आप ये कर पाओगे तो। लेकिन एक पौधा काटना, एक पेड़ काटना, ये असंस्कृति है क्योंकि इससे समाज का कोई कल्याण नहीं हो रहा। अब यहाँ पे लोग डिबेट कर सकते हैं कि सर मानो कि मैं एक पेड़ काट रहा हूँ, लेकिन उस पेड़ को काट के जो लकड़ी निकलेगी मैं उससे एक नाव बनाऊंगा और वो नाव जो है उससे मेरे गांव के लोग जो 200 किलोमीटर घूम के जाते थे अब आराम से एक नाव में बैठ करके एक नदी को पार करके जा सकते हैं। तो सर ये संस्कृति है या असंस्कृति है? ये संस्कृति है क्योंकि इससे समाज का कोई लाभ हो रहा है। अंत में लेखक कहते हैं कि इस दुनिया में बदलाव होते ही रहते हैं, आज बदलाव आ रहे हैं, कल बदलाव आएंगे, हमेशा चीज़ें बदलती रहेंगी और आजकल तो बहुत तेज़ी से बदल रही हैं। तो इस दुनिया में बदलाव होते ही रहते हैं। जब जब इंसान ने परोपकार की भावना से कोई भी काम किया है तो संस्कृति का जन्म हुआ है। <laughs> है ना। संस्कृति कोई वस्तु नहीं है जिसकी रक्षा के लिए दलबंदी दलों की ज़रूरत हो, आर्मी की ज़रूरत हो, है ना, या फिर सेना की ज़रूरत हो। संस्कृति तो केवल एक भावना है। कैसी भावना? समाज का कल्याण करने की, है ना। सब लोग सुखी रहे, सब लोग खुश रहे, या मैं जो काम कर रहा हूँ उससे दूसरों का भी कुछ भला हो, है ना। जैसे कि कोर्स बी का कोई बच्चा होगा तो पता नहीं, जैसे कि एक मनुष्यता एक काफ़ी कमाल की कविता है मैथिली शरण गुप्त जी की, उसकी कुछ पंक्तियाँ मैं आपको बताता हूँ कि, है ना, कि वही पशु प्रवृत्ति है कि आप आप ही चरे, मनुष्य वही जो मनुष्य के लिए जिए, मनुष्य के लिए मरे। मतलब वो पशु है, वो जानवर है जो सिर्फ अपने बारे में आप आप ही चरे, सिर्फ अपने बारे में ये चीज़ें करता है, जो कभी-कभी सिर्फ अप, जो सिर्फ अपने बारे में सोचता है। कई बार कुछ ऐसी चीज़ें भी करनी पड़ती है ना जिससे लोगों का भी भला हो, क्योंकि बाद में यही चीज़ें आपके चेहरे पर एक मुस्कान लेकर के आती हैं, है ना।
और अंत में लेखक ये भी कहते हैं कि मानव संस्कृति को तोड़ा नहीं जा सकता। मानव संस्कृति यानी कि क्या? कि कोई भी काम जो कल्याण की भावना से किया गया हो, कल्याण का भाव श्रेष्ठ ही नहीं स्थायी भी है। <laughs> कि अगर आप कल्याण से कोई भी काम करोगे किसी की भलाई के लिए, है ना, चाहे वो अपने परिवार की भलाई के लिए क्यों ना हो, आपका परिवार भी तो समाज का एक भाग है ना। तो जब भी आप किसी की भलाई के लिए कोई भी काम करोगे और अगर वो काम अच्छा है तो लोग उस काम को आगे बढ़ाएंगे। जैसे अगर आप आज एक पेड़ डालोगे, हो सकता है आपके परिवार वाले एक पेड़ और डाल दें। तो संस्कृति जो है वो स्थायी भी है और श्रेष्ठ भी। श्रेष्ठ इसलिए है क्योंकि ये सिर्फ अपने बारे में नहीं दूसरों के बारे में भी सोचती है, और स्थायी इसलिए भी है क्योंकि लोग इससे प्रेरित होकर के और आगे बढ़ते हैं। जैसे गौतम बुद्ध जी, है ना, इनसे प्रेरित होकर के ये श्रेष्ठ तो है कि उन्होंने सिर्फ अपने बारे में नहीं, लोगों को भी जो इन्होंने ज्ञान ग्रहण किया बहुत मेहनत करके, कई बहुत समय तक एक ही बोधि पेड़ के नीचे बैठ करके, इन्होंने ये नहीं कहा कि यार ये ज्ञान मैंने इतने संघर्ष से प्राप्त किया है तो मैं इसे किसी और को ऐसे कैसे दे दूं, मैं अपनी स्पष्टता, अपनी क्लैरिटी किसी और के साथ ऐसे कैसे शेयर कर दूं। ना ना ना, इन्होंने ऐसा नहीं सोचा, इन्होंने चीज़ों को शेयर कर दिया। उसी तरीके से तो ये श्रेष्ठ तो है कि ये दूसरों के बारे में भी सोच रहे हैं, और ये स्थायी भी है क्योंकि इनके मार्ग पे चल के बहुत लोगों ने बौद्ध धर्म बना लिया, जैसे दलाई लामा जी हैं, और इनके मार्ग पे लोग बहुत चल रहे हैं। तो इन्होंने जो काम शुरू किया था वो अभी भी स्थायी यानी कि कांस्टेंट, माफ़ करना, कंसिस्टेंटली हो रहा है। तो बच्चों ये था पाठ संस्कृति। मैं उम्मीद करता हूँ ये पाठ आपको समझ में आया हो, इस पाठ की भावना भी समझ पाए हो, ताकि अगर सिर्फ ये एक वीडियो भी देख रहे हो तो ये चैप्टर आप कभी दोबारा पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी आपको। क्वेश्चन आंसर्स भी याद करने की कोई ख़ास ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। फिर भी दो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट जो है वो मैं करवा देता हूँ। लेखक की दृष्टि में सभ्यता और संस्कृति की सही समझ अब तक क्यों नहीं बन पाई है? लेखक की दृष्टि में सभ्यता और संस्कृति की सही समझ इसलिए नहीं बन पाई है क्यों, क्योंकि इनका उपयोग बहुत अधिक होता है। लेखक की दृष्टि में सभ्यता और संस्कृति की सही समझ अब तक क्यों नहीं बन पाई है? क्योंकि अब देखिए ये क्वेश्चन थोड़ा घुमा फिरा के पूछा गया है। आप सोचेंगे सर आंसर क्या है? इसका आंसर ये है कि सभ्यता और मतलब पूछना ये चाहते हैं कि सभ्यता और संस्कृति लोग समझ क्यों नहीं पाते। देखो इस पाठ को पढ़ने के बाद आप तो समझ चुके हो कि सभ्यता क्या है और संस्कृति क्या है, लेकिन ये क्वेश्चन जो है उन लोगों के लिए पूछा गया है जो आज भी सभ्यता और संस्कृति में कंफ्यूज हो जाते हैं। तो आपको बस इतना ही लिखना है कि अधिकतर लोगों को पता ही नहीं होता कि सभ्यता क्या है और संस्कृति क्या है। वो जब सुनते हैं भौतिक सभ्यता, आधुनिक सभ्यता तो और संस्कृति, तो उनको ये सभ्यता संस्कृति जैसे शब्द एक से लगने लगते हैं। इसका टू द पॉइंट आंसर ये है कि वो जानते ही नहीं कि संस्कृति क्या है और सभ्यता क्या है।
ये तो लेखक ने बताया है कि परोपकार से किया गया कोई भी काम संस्कृति है और उस काम को करने वाला संस्कृत है, पर ज़्यादातर लोग इस बात को नहीं जानते। अगर आप उनसे पूछेंगे तो ऊपर ऊपर से कहेंगे नहीं नहीं मेरे को पता है सिविलाइजेशन कल्चर क्या है, तो मेरे को मत सिखाओ, लेकिन अंदर से खोखला है उनका ज्ञान, क्योंकि उनको क्लियर नहीं है ये चीज़ें। आग की खोज एक बहुत बड़ी खोज क्यों मानी जाती है? इस खोज के पीछे की प्रेरणा क्या होगी? बड़ी खोज इसलिए मानी जाती है क्योंकि आज तक लोग चूल्हा जलाने के लिए आग का इस्तेमाल कर रहे हैं, और इसके पीछे की प्रेरणा होगी या तो सर्दी से खुद को बचाने के लिए, जंगली जानवरों से खुद को बचाने के लिए, या फिर भोजन पकाने के लिए। तो बच्चों ये था पाठ संस्कृति। <laughs> मैं उम्मीद करता हूँ आप खुश होंगे। आपके समय के लिए शुक्रिया।